सब्सक्राइब किजिए निगा निट्स को और बेल आइकॉन को दबा कर दुनिया वरक्त की ताज़ा घबरे पाईए सबसे ज़्याद लगा डाला टी 20 क्रिकेट ए इतिहास के एक पारी में सबसे ज़्यादा चखे क्रिकेट जगत का सबसे धाकर और बैखोट बलेबाज क्रिस गेल को माना जाता है कई दिनों के खामोश के बाद एक बार फिर वेस्टिंदीज का यह बलेबाज जागू उठा चुका है जी हाँ यह बात बिलकुल सच है मौजूदा समय में बांगलादेश प्रीमियर लीग में नजर आने वाले वेस्टिंदीज का यह दिगज बलेबाज ने फाइनल मेच के दोरान रनों की जमकर आतिश बाजी की इस दोरान गेल ने तूथानी बलेबाजी करते हुए टी ट्वेंटी क्रिकेट की एक पारी में सरवाधिक छके लगाने का रिकायर भी बना डाला जर दिये कुल अठारा गगन चुम्बी छके मीरपुर के शेरी ये बागला नैशनल स्टेडियम में खेलने के दोरान क्रिस गेल ने धाका डाइनामाइट्स के गेंदबाजों के खिलाफ जमकर चौकों चके बरसाते हुए वे मातर उनहतर गेंदों का सामना कर 146 रनों की आसाधारन पारी खेल डाली साथ ही इस दोरान गेल ने कुल अठारा च के भी जर दिέ जो की T20 की एक पारी के दोरान किसी भी बलेबाज द्वारा सरवाधिक चके लगाने का रिकायर भी हैं इंतरव्यू के दोरान गेल ने कहीं अपने मन की बात क्रिस गेल ने मैच के बाद दिये गए इंटर्व्यू के दौरान कहा कि फाइनल में दर्शकों से भरे खचाखच स्टेडियम में शतक बनाना मेरे लिए एक शानदार लमहा रहा अपनी टीम के खिताब जीतने पर में बेहद ही खुश हूं साथ ही में अपने प्रदर्शन से अभी पूरी तरह से संतुष्ठ हैं आपको बता दे गेल ने बांगलादेश के क्रिकेट प्रीमियर लीग के दौरान कुल पांच शतक जदा था जो की अब तक का सबसे श्रेश्ट रहा मैकुलम के साथ निभाये इरिकायर तोड साजेदारी सुनील नारायन के बोलिंग की जमकर प्रशंसा करते हुए वे क्रिस गेल ने कहा कि वह एक सर्वश्रेश्ट बोलिंग है और उनके खिलाफ बलेबाजी करना आसान नहीं होता हाला कि विकेट अच्छी थी जिसकी वजह से खुलकर खेलने का मौका मिला गौरतलब है कि गेल ने न्यूजी लेंड के कमेंट करें और ऐसे ही धमाकेदार खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भूले